आज हम बनाएंगे बिहार की फेमस चने के सत्तू के लिट्टी और आलू की चटनी। खाने में बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो इसे चाहे तो आप ट्रेन के सफ़र कर रहे हैं तो ले जा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। चाहे तो आप पाँच से छः दिनों तक स्टोर करके कंटेनर में रख लीजिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं, खाने में एकदम टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। Hello guys, good morning. Cook daily में आप सभी का स्वागत है। तो हमारे रेसिपी अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो लिट्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम गेहूं के आटा ले लिए हैं। आप चाहे तो मैदा से भी बना सकते हैं। तो गेहूं के आटा से हम बना रहे हैं। अब इधर ले लिया अजवाइन, इसको क्रश करके हम डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच नमक, ये दो चुटकी हम बेकिंग सोडा ले लिए हैं, बेकिंग पाउडर नहीं लिए हैं। इससे एकदम खिला खिला एकदम लिट्टी बनके तैयार हो जाएगा। तो इसी में ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे रिफाइन ऑयल, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। तो इसमें डाल दिए हैं चार छोटी चम्मच ऑयल। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से हम आटा के हम मैस लिए हैं, देख सकते हैं मुट्ठी बनाने लगा है। तो एक चम्मच और हम ऑयल इसमें हम डाल दिए हैं। तो इससे एकदम खस्ता एकदम बन के तैयार हो जाएगी लिट्टी। तो इसे थोड़ा थोड़ा हम पानी डाल के हम पराठे से थोड़ा टाइट लगाएंगे आटा। तो हम पराठे से हम टाइट हम आटा लगा लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इसी में डाल देंगे एक छोटी चम्मच ऑयल। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम पंद्रह मिनट रेस्ट में छोड़ देते हैं आटा। इसको ढक देते हैं, ढक कर हम छोड़ देते हैं। सत्तू के हम स्टफिंग बना के तैयार कर लेते हैं। तो इधर ले लिए हैं हम चना के सत्तू ले लिए हैं दो सौ ग्राम। आप मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं चना के सत्तू। और ऐसे आते हैं भुना हुआ चना, तो उसे आप मिक्सी ग्राइंडर में डाल के आप सत्तू बना सकते हैं। तब अब इसी में डालेंगे क्रश करके हम अजवाइन, आधी छोटी चम्मच दरदरा कुटा हुआ काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच कलौंजी ले लिए हैं। आप इसे मंगरेला भी बोल सकते हैं। दरदरा कुटा हुआ है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के एक दरदरा कुटा हुआ है। खलबत्ते में हम अच्छे से कूट लिए हैं। इसको पेस्ट ना बनाए गए, इस पेस्ट बनाने से अच्छे नहीं बनते हैं। आना तो आप काट करके ले लिए, बारीक काट करके आप ले लीजिए। तब इसी में ऐड कर देंगे। आधा अनियन ले लिए हैं बारीक चॉप किया हुआ।
दो पिंच हींग, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो काला नमक ले लिए, आधा छोटी चम्मच से कम लिए हैं। ये स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच से कम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच नींबू के रस। इसके जगह आप अचार भी डाल सकते हैं। तो नींबू के रस डालने से एकदम चटपटा इसमें टेस्ट आ जाते हैं सत्तू में। तो इसी में ऐड करेंगे दो छोटी चम्मच सरसों ऑयल। अब इसमें इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चीनी ले लिए हैं, इसमें खट्टा मीठा अच्छे से टेस्ट आ जाएगा, एकदम चटपटा सा टेस्ट। अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, इससे एकदम थोड़ा सा नहीं गीला टाइप के हो जाए, भरने समय दिक्कत नहीं होते हैं। तो सत्तू के अंदर बाइंडिंग आ गया है अच्छे से। अभी सत्तू पूरा तैयार हो गया है। अब इसे हम छोड़ इसे साइड में रखते हैं। हम आलू के चटनी बना के तैयार कर लेते हैं। तो आलू के चटनी बनाने के लिए हम इधर हम पांच आलू ले लिए हैं, मीडियम साइज आलू लिए हैं। अब बॉईल करके एकदम ठंडा कर लिए हैं आलू के। अब इसे हम हमें ना ग्रेट करना है ना मैश करना है, इसे हमें क्रश करना है। तो हाथों से हम क्रश कर लेंगे। तो हम आलू के हम क्रश कर लिए हैं। अब इसी में ऐड करेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च के हम दरदरा हम खलबट्टे में कूट लिए हैं। अब इसे ऐड कर देंगे। बहुत सारा हम लहसुन डाले हैं, आप लहसुन ज़्यादा करके आप डालिएगा तो चटनी के अंदर स्वाद बहुत अच्छे आते हैं। तो इसी में ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, भुना हुआ कलौंजी और जवाइन ले लिए हैं। ऐसे ठंडा करके हमें लेना है, तो हम ठंडा करके हम इसी में हम ऐड कर देते हैं एक छोटी चम्मच से। तो हम साबुत धनिया के अच्छे से हम भून लिए हैं। भून के इसको हम कूट लिए हैं। अब कूट के इसी में हम ऐड कर देंगे। दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। इसके जगह आप चाट मसाला ले सकते हैं। रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी इसी में ऐड कर देंगे। हरा धनिया पत्ता, आधा छोटी चम्मच काला नमक, आधा छोटी चम्मच रोज के खाने वाली नमक। अब इसमें ऐड करेंगे नींबू के रस। अब इसमें ऐड करेंगे सरसों ऑयल चार छोटी चम्मच। अब इसमें ऐड करेंगे गुनगुना पानी हम करके हम ठंडा कर लिए हैं। ठंडा करके आपको डालना है ना तो चटनी ख़राब हो जाते हैं। गर्म आप पानी डालेंगे तो चटनी तुरंत ख़राब हो जाती है। ठंडा करके आप डालेंगे तो दस पंद्रह दिन स्टोर करके आप रख सकते हैं, चटनी ख़राब नहीं होते हैं। अब इसी में ऐड करेंगे।
तो इधर चटनी बना के हम तैयार कर लिए हैं। गाढ़ा इतना रखे हैं, तो आप चाहे तो थोड़ा सा नहीं और पतला रख सकते हैं, बाकी चटनी इतने गाढ़ा रहते हैं। तो हम चटनी के हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो इधर पैन ले लिए हैं। अब इसी में हम सरसों ऑयल डाल दिए हैं। ऑयल गरम हो गया है, इसी में आधा छोटी चम्मच सरसों डाल देंगे, दो पिंच हींग। अब इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम तड़का लगा लेंगे। तब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए आलू के चटनी बन के तैयार हो गया है। तो गाइस ये चटनी हम हलवाई से सीखे हैं बनाने के। तो आप देख लीजिए चटनी बन के पूरा रेडी हो गया है। तो चलिए अब लिट्टी हम तैयार कर लेते हैं। तो इधर आटा भी तैयार हो गया है, पंद्रह मिनट हो गया है रखे हुए। अब इसे थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। तो हम छोटा छोटा हम बॉल्स तोड़ लेंगे। तो बॉल एकदम गोल कर लिए हैं, चिकना कर लिए हैं। अब इसे इसे हम कर लेंगे। अब इसी में हम सत्तू के स्टफिंग हम डाल देंगे। तब हाथ से प्रेस करके इसको हम दबा देते हैं। स्टफिंग दबाते जाइए। ये पार्ट बचा हुआ है, ये थोड़ा सा बचा हुआ है, हम हटा देंगे, ऐसे चिपटा कर देंगे। तो एक बन के तैयार हो गया है। तो सेम ऐसी करके हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए पूरा हम लिट्टी बना के तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। इधर हम तैयार कर लिए। इधर ऑयल गर्म होने के लिए हम डाल दिए हैं। अब इसे हम गर्म होने देते हैं दो तीन मिनट। तो ऑयल इधर गर्म हो गया है। अब इसी में हम डाल देंगे लिट्टी। तो ये ऑयल के हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, कम हीट कम गर्म किए हैं। फ्लेम के हम लो कर दिए हैं, मीडियम टू लो। अब इसी में सारे लिट्टी हम डाल देंगे। तो इसे हम पलट लेते हैं। फ्लेम के हमें मीडियम टू लो लो रखना है गाइस। तो एक का एक तरफ से एक कलर थोड़ा सुनहरा कलर हो गया है। अब इसे ऐसी करके हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने में पाँच पाँच मिनट लगते हैं। तो आप देख सकते हैं लिट्टी कितना अच्छा से इस फूलने लगा है।
तो लिट्टी पूरा तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं एकदम होटल में खाने आप लोग लिट्टी नहीं जाते हैं, एकदम खिला खिला एकदम मार्केट वाली लिट्टी बन के पूरा तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं एकदम खिला खिला लिट्टी है। तो एक्स्ट्रा ऑयल है तो हम निकाल लेते हैं। इसे निकालने से पहले हम हाई फ्लेम कर दिए हैं, तेल इसमें अब जब नहीं होता है। तो चलिए अभी निकाल लेते हैं, लिट्टी पूरा तैयार हो गया है। तो सेम ऐसी हम करके हम लिट्टी पूरा हम तैयार कर लेते हैं। हम के हम लो कर दिए हैं, मीडियम टू लो। तो लीजिए पूरा लिट्टी बन के तैयार हो गया है, एकदम कचौड़ी के तरह लग रहा है गाइस। लिट्टी एकदम खिला खिला बन के तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए इधर हम चटनी ले लिए, अभी तैयार किया हुआ था चटनी, आलू के चटनी ले लिए हैं। इधर हम सर्व करते हैं। तो लीजिए हम सर्व कर लिए हैं। तो चलिए इसे हम टेस्ट करके दिखाते हैं।
करने जा रहे हैं लिट्टी और चटनी को कि हमारे कैसे बना है। तो अभी हम टेस्ट करते हैं और आप दे
विथ पोटैटो की चटनी, आलू की चटनी,
और ये देख सकते हैं कितना फूला फूला है, सॉफ्ट आ सॉफ्ट भी है।
सॉफ्ट। तो अभी हम इसको तोड़ के दिखाते हैं।
और
गाइस ये बहुत ज़्यादा गर्म है और देख सकते हैं अंदर तक पूरा फीलिंग गया है
और तभी हम टेस्ट करते हैं कि हमारा कैसा बना है।
आलू की चटनी के साथ।
और तो सबसे पहले मैं इसको ऐसे ही टेस्ट करता हूँ कि इसका भी कैसा टेस्ट है, फिर मैं इसको आलू की चटनी के साथ टेस्ट करूँगा।
गाइस ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है, चटपटा भी है।
बहुत ज़्यादा गाइस
गाइस खाने में एकदम चटपटा और क्या कहूँ, ये इतना ज़्यादा टेस्टी है कि पूछो मत। और चटनी के साथ तो और ज़्यादा
गाइस चटनी तो बहुत ज़्यादा चटपटी सी है
एकदम।
और आप इसको ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
तो चलिए इस रेसिपी को एंड करता हूँ। तो अगर आपको रेसिपी अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर देना। तो thank you for watching, bye.